Karakat Lok Sabha क्षेत्र से निर्दलीय चुनाव लड़ रहे भोजपुरी के पावर स्टार पवन सिंह का चुनावी गणित खराब करने का प्रयास शुरू हो गया है। देखिए, जो चर्चाएं चल रही है, अगर वो सच निकली तो पवन सिंह के लिए Karakat Lok Sabha क्षेत्र से चुनाव लड़ना और जीतना मुश्किल हो सकता है। हम ऐसा क्यों कह रहे हैं, इस वीडियो में आपको आगे पता चल जाएगा। हम आपको इस वीडियो में समझाने वाले हैं कि इस लोकसभा के चुनाव में Karakat Lok Sabha क्षेत्र का समीकरण क्या हो सकता है, महागठबंधन के तरफ से क्या कुछ किया जा रहा है, NDA के तरफ से उपेंद्र कुशवाहा के लिए क्या कुछ करने की तैयारी है और खुद पवन सिंह किस तरह से चुनाव लड़ रहे हैं और चुनाव परिणाम पे इन सब चीजों का क्या असर पड़ेगा। पहले नमस्कार, मेरा नाम राकेश कुमार तिवारी है और आप PRAYAS NEWS पे ये वीडियो देख रहे होंगे। और चलिए ये समझते हैं कि पवन सिंह के लिए जो चर्चा चल रही है उससे पवन सिंह के लिए इस लोकसभा के चुनाव में क्या मुश्किल खड़ी हो सकती है। हम आपको ये बताते हैं कि Karakat Lok Sabha क्षेत्र में NDA की क्या प्लानिंग हो सकती है और जो चर्चा चल रही है अगर वो सही साबित हुआ तो पवन सिंह के इस इंडस्ट्री में सबसे बड़े विरोधी के रूप में जाने जाने वाले उनकी एक्स गर्लफ्रेंड akshara singh है। एक्स गर्लफ्रेंड कहने का मतलब कि पवन सिंह की पहली प्रेमिका है akshara singh, और पवन सिंह के बीच में क्या कुछ चल रहा था वो सबको पता है। लेकिन फिलहाल akshara singh कोई भी मौका नहीं छोड़ती है पवन सिंह के खिलाफ बोलने का या फिर अपनी प्रतिक्रिया जाहिर करने का। तो कुछ चर्चाएं चल रही है इंटरनेट पे, कुछ वीडियोस हमने देखा, कुछ खबरें हमने देखी, उसके मुताबिक akshara singh Pawan Singh के खिलाफ चुनाव प्रचार में आ सकती है। हालांकि इसकी कोई आधिकारिक अभी तक कोई पुष्टि नहीं हुई है। दिनेश लाल यादव nirahua ये भाजपा के सांसद रहे हैं, चुनाव खुद भी लड़ रहे हैं आजमगढ़ से, लेकिन Karakat Lok Sabha क्षेत्र से भी ये आ सकते हैं चुनाव प्रचार करने के लिए, इसकी भी चर्चा है। ravi kishan, manoj tiwari, ये तीनों भोजपुरी के सुपरस्टार जो अभी ऑलरेडी NDA से सांसद हैं, खुद भी चुनाव लड़ रहे हैं। चर्चा ये चल रही है कि Karakat से इनको NDA जो है वो चुनाव प्रचार करने के लिए उतार सकती है उपेंद्र कुशवाहा जी के समर्थन में। एक और बड़ा नाम कंगना रानावत का आता है। कंगना रानावत भी बिहार आ सकती है और Karakat Lok Sabha क्षेत्र पे आके चुनाव प्रचार कर सकती है पवन सिंह के खिलाफ। मोदी जी दिख ही रहे हैं, उपेंद्र कुशवाहा दिख ही रहे हैं, तो कहीं ना कहीं NDA का एक मजबूत प्लान Karakat में देखने को मिल सकता है। हालांकि इसकी फिर से हम ये बता देते हैं कि इसकी कोई आधिकारिक पुष्टि अभी तक हमको मिला नहीं है, लेकिन ये दो दिनों से चर्चा चल रहा है कि ये बड़े स्टार जो है वो भाजपा NDA जो है वो Karakat Lok Sabha क्षेत्र में उतार सकती है पवन सिंह के खिलाफ चुनाव प्रचार करने के लिए और अगर ये भोजपुरी के जितने भी स्टार का हमने नाम लिया, कंगना रानावत बॉलीवुड एक्ट्रेस जो है उनका नाम हमने लिया, अगर वो सभी लोग Karakat Lok Sabha क्षेत्र में चुनाव प्रचार करने के लिए आते हैं तो पवन सिंह के लिए लड़ाई थोड़ा मुश्किल हो सकता है। पवन सिंह पूरी शिद्दत के साथ लगे हुए हैं। पहले आसनसोल से उनको टिकट मिला, वहां से वो चुनाव किसी कारण से नहीं लड़ते हैं। उसके बाद Karakat Lok Sabha क्षेत्र को उन्होंने चुना और देखते देखते Karakat Lok Sabha क्षेत्र पूरे देश में चर्चा में आ गई। और Karakat Lok Sabha क्षेत्र को न बस उसने उन्होंने चुना है पवन सिंह ने, बल्कि क्षेत्र में जा रहे हैं और जो तस्वीरें बाहर निकल के आ रही है वो कहीं ना कहीं विचलित कर देगी। अगर वहां पे कोई विपक्ष होगा, कोई विपक्षी माइंडसेट के लोग होंगे, उनको देखिए जा रहे हैं, एक सुपरस्टार है भोजपुरी के, घर घर में जा रहे हैं। जैसे मुखिया का इलेक्शन होता है, जैसे एक छोटे स्तर का इलेक्शन होता है और कैंडिडेट घर घर जाके, दरवाजे पे जाके, चौखट पे जाके लोगों का आशीर्वाद लेता है, लोगों से मिलता है, ठीक उस तरह से पवन सिंह का टीम मैनेजमेंट जो है वो इतना शानदार देखने को मिल रहा है कि निजी तौर पे मैं बता रहा हूं कि बिहार में लगभग में सारे लोकसभा क्षेत्र में मैं पहुंचा हूं चुनाव कवरेज के लिए, लेकिन कहीं भी पवन सिंह की तरह प्लानिंग जो है मुझे नहीं दिखा। पवन सिंह लाजवाब प्लानिंग के साथ क्षेत्र में है और देखिए एक एक लोगों से मिल रहा है। देखिए हाथ में एक प्लेट है और इस प्लेट में मुरब्बा दिखाई दे रहा है, पेठा कुछ लोग कहते हैं, और ये पवन सिंह के हाथ में गिलास है, शायद आपको इसके वजह से नहीं दिख रहा होगा। और यानी पवन सिंह लोगों के बीच में जा रहे हैं, उनके हाथों से खा रहे हैं और अपनापन दिखा रहे हैं, अपनापन जो है वो लोगों को महसूस करवा रहे हैं। और ये तस्वीरें जो है वो कहीं ना कहीं पवन सिंह को खास बनाती हैं। ये वही पवन सिंह है जिनको दो महीना पहले चुनाव के मुद्दे के बारे में पता नहीं था और अब इतने रम गए हैं क्षेत्र में कि एक बेटा की तरह लोगों के पास में जा रहे हैं। जरा सोचिए, इस, इस जो है दादी के पास पवन सिंह जाते हैं और जैसे इनके घर की ये हैं वैसे एकदम चरण स्पर्श करते हैं। ये इधर जो है एक दादाजी दिख रहे हैं, यहाँ पे पवन सिंह देखिए कितना विनम्रता से हाथ जोड़े हुए दिखाई दे रहे हैं। ये तस्वीर जो है वो कहीं ना कहीं खास है। और पवन सिंह, आप खुद सोचिए कि एक भोजपुरी का इतना बड़ा सुपरस्टार जिस घर में चला जाएगा, जिस घर में जाके जिस जिसके हाथ से खा लेगा, नाश्ता कर लेगा, जिसके घर में जाके उसके मम्मी से, उसके दादी से इस तरह से आशीर्वाद लेगा, जैसे ये बाबा है, ये बुजुर्ग है, इनके पास जाके आशीर्वाद ले रहे हैं, तो कौन वोट नहीं देगा। सबसे बड़ा विरोधियों के पास में एक था कि स्टारडम से वोट नहीं मिलता है, आप जाके किसी का वोट ले नहीं सकते हैं बूढ़ा बुजुर्ग का। और आपके पीछे जो है, चूंकि आप एक हीरो हैं तो आपके पीछे हो सकता है कि युवाओं की भीड़ दिखे, लेकिन वो वोट बैंक में कन्वर्ट नहीं हो सकता है। लेकिन देखा यह जा रहा है कि युवाओं के साथ साथ बूढ़े बुजुर्गों का भी आशीर्वाद पवन सिंह को खूब मिल रहा है। और यही कारण है कि पवन सिंह वहां बाकी जितने भी सामने खड़े लोग हैं उन पे भारी दिखाई दे रहे हैं। और यही कारण है कि अब चर्चा चल रही है कि nirahua आएंगे, ravi kishan आएंगे, मनोज तिवारी आएंगे, मोदी जी और उपेंद्र कुशवाहा है ही, इधर से akshara singh की भी आने की चर्चा है, कंगना रानावत जी के भी आने की चर्चा है। तो अगर ये लोग आते हैं तब जाके वहां पे कुछ सोचा जा सकता है, लेकिन फिलहाल पवन सिंह बाकी सभी उम्मीदवारों से कोसों आगे निकल रहे हैं, ऐसा वहां के लोगों के द्वारा बताया गया है। बाकी ये लोग आएंगे नहीं आएंगे इसकी हम पुष्टि नहीं करते हैं, लेकिन इसकी चर्चा इंटरनेट पे चल रही है। बाकी आपको क्या कुछ लगता है कमेंट बॉक्स में आके बताइएगा। इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। यहां तक वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद। शेयर जरूर कीजिएगा। बाकी जय हिंद।